हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं गॉड्स क्वेश्चन class 10th के लिए। गॉड्स क्वेश्चन यानी कि चैप्टर के ऐसे क्वेश्चंस, चैप्टर के ऐसे क्वेश्चंस जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो हमने निकाले हैं आपके लिए, और उस सीरीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत बेनिफिशियल होंगे आपके बोर्ड एग्जाम के, ये बहुत बेनिफिशियल होंगे आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। और इसमें लेक्चर 2 में जिसमें हम डिस्कस करेंगे polynomial के कुछ ऐसे ही क्वेश्चन, ठीक है। तो polynomial चैप्टर के बारे में I think जब मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ क्वेश्चंस को, तो polynomial चैप्टर के बारे में आप काफी कुछ पढ़ते होंगे, काफी कुछ जान चुके होंगे। Polynomial तो सबसे पहले माइंड में थिंकिंग आ जानी चाहिए कि polynomial है मतलब कि a x square plus b x plus c, यानी कि पी एक्स मेरा कुछ इस तरीके का polynomial है। मैंने सिर्फ यही polynomial क्यों बनाया है, क्योंकि मेरे हमारे सिलेबस में, क्लास 10th के सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ क्वाड्रेटिक polynomial का ही डिस्कशन है, क्वाड्रेटिक polynomial का डिस्कशन है, ठीक है। Polynomial बेसिक सी चीज है, अगर मैं क्वाड्रेटिक polynomial का डिस्कशन कर रहा हूं तो मुझे क्वाड्रेटिक polynomial के रूट्स में रिलेशन, जो कि अल्फा प्लस बीटा अगर इसके रूट्स हैं तो ये माइनस बी अपॉन ए होगा, अगर अल्फा बीटा इसके रूट है तो alpha into beta c upon a होगा। क्या मुझे बताओ ये बात समझ में आई? हाँ, इतनी बात तो हमें पता है, आप क्या बता रहे हो, फिर भी मैंने बता दिया। मैं आपसे कहूं कि अगर मुझे अल्फा और बीटा गिवन है तो क्वाड्रेटिक polynomial की इक्वेशन क्या होती है, x square minus alpha plus beta. Equation नहीं, क्वाड्रेटिक polynomial क्या होता है, प्लस अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। ये होता है मेरा quadratic polynomial if roots are alpha into beta. ये बेसिक सी डिस्कशन था जो मैंने आपसे डिस्कस किया। मैं आपसे पूछता हूं कि क्वाड्रेटिक polynomial के रूट्स के बारे में या जीरोस के बारे में। अगर मेरे पास ये एक्स एक्सिस है तो ये एक्स एक्सिस पे जितनी जगह टच करेगा उतने इसके जीरोस होंगे, 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 इसके जीरोस होंगे। लेकिन ये क्या याद रखना, हमसे पूछा कहां जा रहा है, कितने इंटरवल के बीच में, कितने ग्राफ के बीच में, ये चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं, ठीक है। चलो बिना टाइम गवाए हम स्टार्ट करते हैं आगे के क्वेश्चन जो हमने यहाँ पे निकाल रखे हैं आपके लिए। क्वेश्चन 1 जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, अभी मैंने आपसे डिस्कशन किया इफ y बराबर fx, if y बराबर fx, कलर अच्छा है, इफ y बराबर fx, सुनना, इफ y बराबर, ब्लैक ही ले लेता हूं मैं, इफ y बराबर fx, अगर मेरे पास y बराबर fx is a given below, मतलब मैं कह सकता हूं ये मेरे पास एक कर्व है जो कि y बराबर fx है। मुझसे कह रहा नंबर ऑफ जीरोस, मुझे ये बताओ एक पॉइंट तो ये रहा, दूसरा पॉइंट ये रहा, तो नंबर ऑफ जीरोस कितने हो गए बेटा, 2।
आंसर। क्या बात समझ में आई? कहना ये तो सबको ही आता है, ठीक है। इसके बाद जो एक क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, ये वाला क्वेश्चन देखो बच्चे, इसमें कंफ्यूज होते हैं, आप बिना देखे सीधे इसका आंसर फोर टिक कर देते हो कि एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट, बट ऐसा नहीं करना है, मुझसे क्वेश्चन पढ़ना है। The number of zeros lying between minus two से टू, अगर माइनस टू से टू के बीच में जीरोस बताने हैं, मतलब मेरा ये रहा टू, ये रहा माइनस टू, इसके बीच में केवल दो पॉइंट्स ऐसे हैं, दो पॉइंट्स ऐसे हैं जो एक्स एक्सिस को टच कर रहे हैं, तो इसका आंसर क्या होगा? सिंपल सा टू। क्या बात समझ में आई? मतलब केवल दो पॉइंट्स हैं माइनस टू और टू के बीच में जो एक्स एक्सिस को टच कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन आपको दिखेगा ही दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ भाई अब नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? If alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial, मुझसे कह रहा है alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial, ठीक है। Find the value of k such that alpha plus beta and is equals to इतना। मैं अगर आपसे कहूं, उसे k की वैल्यू पूछ रहा है, मैं अगर आपसे कहूं कि यहां पे अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी होगी, आप कहोगे माइनस फोर अपॉन के। इस क्वाड्रेटिक polynomial में अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी होगी? माइनस फोर अपॉन के। अगर मैं कहूं कि हाँ भाई अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू माइनस फोर अपॉन के और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू कितनी होगी? फोर अपॉन के। क्या बात समझ में आई? अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी अपॉन ए और अल्फा इंटू बीटा होता है सी अपॉन ए। क्या बात समझ में आई? क्या आपको एबीसी दिख रहे हैं यहां पे? हाँ भाई दिख रहे हैं, क्यों नहीं दिख रहे हैं। नेक्स्ट मुझसे कह रहा है कि ये कंडीशन है अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू मैं ऑलरेडी माइनस फोर अपॉन के निकाल चुका हूं, तो माइनस फोर अपॉन के का whole square minus two alpha into beta की value four upon k is equal to twenty, ठीक है। मैं अगर इसको लिखूं sixteen upon k square minus eight upon k is equal to twenty four. अगर मैं यहां पे के स्क्वायर को एलसीएम ले लूं नीचे, तो मेरे पास ऊपर आ गया सिक्सटीन माइनस ये हो गया एट के, के से के कैंसिल, के मल्टीप्लाई हो गया is equal to twenty four. तो यहां से ये हो गया ट्वेंटी फोर के स्क्वायर और ये एट ये इधर चला गया, ठीक है, और इधर side is equal to sixteen minus eight k. अब अगर इसको सॉल्व करोगे तो twenty four k square plus eight k minus sixteen is equal to zero. यहां से अगर एट आप कॉमन ले लो तो ये जाएगा three k square plus k minus two is equal to zero. क्या यहां तक पॉइंट क्लियर हो रहा है? यहां तक समझ में आया? अब मेरे पास ये इक्वेशन बन गई, तो इसको मैं लिख सकता हूं थ्री के स्क्वायर Three k square plus k minus two. अब अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आप ये देखोगे मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आए, मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आए, और मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आए, और सब्सट्रैक्ट करें तो वन आए। तो हम कह सकते हैं प्लस इसको लिख सकते हैं थ्री के माइनस टू के, ठीक है, minus two equals to zero. Three k common ले लिया, k plus one, minus two common ले लिया, k plus one equals to zero. तो k plus one and three k minus two equals to zero. तो k की वैल्यू मेरे पास कितनी आ रही है, माइनस वन, और k की वैल्यू आपकी कितनी आ रही है, टू अपॉन थ्री। मुझे बताओ क्या ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया, कितनी वैल्यू आ रही है, क्या समझ में आई आपको? ये वाला इतना क्वेश्चन समझ में आया? एक बार देखो और सॉल्व करो, देखो एक बार, इतनी बात समझ में आ रही है? आगे डिस्कशन करें। तो k की वैल्यू कितनी है, minus one and two upon three. Next, next question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं डिस्कस कर रहा हूं। ये पिछला वाला क्वेश्चन कई बार आ चुका है आपका। अब इस वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। Find the find the values of k, three is the zero of the polynomial. If minus three is a zero of this then find the value. यहां पे दो क्वेश्चन है, एक आपका ए क्वेश्चन, एक आपका B question. Find the value of k that three is the zeros of the polynomial. समझो पहले, मुझसे कह रहा है कि एफ एक्स बराबर k square x square minus k, A वाले क्वेश्चन को मैं डिस्कस कर रहा हूं, माइनस के एक्स माइनस टू। मुझसे कह रहे हैं कि if three is the zero, यानी कि if three is zero, if three is zeros, three is zeros, तो f of three is equals to zero होगा। क्या ये बात आप समझ सकते हो? अगर तीन इसका जीरो तो एफ ऑफ थ्री इसका क्या होगा, एफ ऑफ थ्री जीरो होगा। तो मैं यहां से if k is if three is the zeros of the polynomial, तो मैं इसी polynomial की बात करता हूं। यहां पे मैंने थ्री डाला तो यहां पे मेरे पास क्या आया, के स्क्वायर, और यहां पे थ्री डल जाएगा नाइन माइनस के एक्स की जगह पे थ्री डल जाएगा माइनस टू, ये कितना है जीरो। तो यहां पे मेरा क्या हो गया, nine k square minus three k minus two. ठीक है, क्या बात समझ में आ रही है इतनी? तो अब ये आपकी क्या बन गई, एक इक्वेशन बन गई, ये आपकी इक्वेशन बन गई, इसको आप सॉल्व कर सकते हो। नाइन टू जा एटीन, मल्टीप्लाई करें तो एटीन आए और सब्सट्रैक्ट करने पे थ्री आए। ठीक है, तो नाइन टू जा एटीन, तो नाइन के स्क्वायर माइनस ये जो थ्री है, मतलब सॉरी मल्टीप्लाई करने पे एटीन आए और सब्सट्रैक्ट करने पे थ्री आए, मल्टीप्लाई करने पे एटीन। तो मैं कह सकता हूं कि आ, अगर मल्टीप्लाई करने पे एटीन आए और सब्सट्रैक्ट करने पे थ्री आए, तो इसको कैसे ब्रेक करेंगे बताओ? कि बीच में माइनस थ्री है, आपको इसको कैसे ब्रेक करेंगे सब्सट्रैक्ट करने पे? ठीक है, बताओ क्या करना चाहिए मुझे।
हम्म एटीन, क्या मैं इसको कैसे ब्रेक करूंगा? सिक्स थ्री से एटीन और सिक्स माइनस थ्री यानी कि सिक्स के ये माइनस है तो ये प्लस थ्री के हो जाएगा, minus two is equal to zero. तो मैं यहां पे देखता हूं, यहां पे मेरा थ्री के कॉमन आ गया और इधर क्या रह गया थ्री के माइनस टू प्लस इधर साइड थ्री के माइनस टू और इधर वन कॉमन आया, कुछ कॉमन नहीं था। तो यहां से आप देख सकते हो, इधर सॉल्व करता हूं थ्री के माइनस टू और दूसरा मेरा क्या आएगा थ्री के plus one, three k plus one is equal to zero. तो एक बार के की वैल्यू आएगी टू अपॉन थ्री और एक बार के की वैल्यू आएगी माइनस वन अपॉन थ्री। क्या ये बात आपको समझ में आई? के की वैल्यूज निकाल ली मैंने, तो ए वाला क्वेश्चन आपका पूरा सॉल्व हो गया। क्या आप देख सकते हो ए वाले क्वेश्चन, क्या आपको समझ में आ रहा है? ए वाला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट मतलब इसी का बी पार्ट समझना, B part minus three is the zeros, a plus b seven, then find the value of a and b. अब आप ये कहेंगे ये तो आ, सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन का नहीं, ये क्यूबिक का है, क्यूबिक polynomial का है, तो ये क्वेश्चन आपका रिमूव, रिमूविंग सिलेबस यानी रिमूविंग, रिमूविंग पार्ट में से होना चाहिए। नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप समझो पहले। मुझसे कहना minus three is the zeros, minus three अगर इसका जीरोस है तो मैं पहले polynomial को लिखूं x cube plus a x square, f x बराबर क्या दे रखा है एक्स क्यूब प्लस, पीछे देखो x cube plus a x square minus b x plus six, a x square minus b x plus six. ध्यान रखना, मैं पीछे करता हूं, b minus b x plus six, a plus b seven है और माइनस थ्री जीरोस है, ए प्लस बी सेवन है और माइनस थ्री क्या है इसका जीरो है। तो मैं कह सकता हूं if minus three is zeros, if minus three is zeros of given polynomial, of given poly, तो मैं कह सकता हूं कि f ऑफ माइनस थ्री क्या होगा, जीरो होगा। तो मैंने यहां पे माइनस थ्री रखा तो ये मेरा हो गया f ऑफ माइनस थ्री। अब जब f ऑफ माइनस थ्री तो यहां पे डाला माइनस थ्री की power three plus a minus three की power two minus b minus three plus six. मैं कहूंगा ये जीरो होगा अगर वो है तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, ये हो जाएगा प्लस प्लस नाइन ए, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा plus three b plus six. अब यहां पे इन दोनों को देखो, ये क्या हो गया, ये हो गया माइनस ट्वेंटी वन, तो twenty one equals to nine a plus three b. यहां से थ्री कॉमन ले लो तो ये हो गया सेवन इज इक्वल्स टू, मतलब थ्री कॉमन लेके कट कर दिया, थ्री ए प्लस बी। ये हो गई इक्वेशन टू।
और यहां पे जो a plus B दे रखा था इसको मान लिया मैंने इक्वेशन वन। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत आते हैं। अब a plus B आपका कितना दे रखा था, सेवन, a plus B seven दे रखा था, pair of linear equation in two variable जैसा क्वेश्चन हो गया। Three a plus b is equal to seven, दोनों सेवन आ रहे हैं भाई, माइनस बी से बी कैंसिल, माइनस माइनस, तो ये माइनस टू ए बराबर जीरो, तो ए बराबर तो जीरो आ गया, ए बराबर जीरो आ गया तो बी बराबर क्या आ जाएगा, सात, इसमें डाल दिया मैंने बी बराबर सात। ठीक है, क्या बात समझ में आई? तो ये क्वेश्चन आपको ये नहीं डरना है कि ये क्यूबिक polynomial, ये जनरल polynomial से क्वेश्चन है, बेसिक्स ऑफ polynomial से क्वेश्चन है। ठीक है बच्चे, ये देखते हैं यार पावर थ्री आ गई, नहीं हम तो कुछ सॉल्व ही नहीं करेंगे, हमारा ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। क्या इतनी बात समझ में आई? क्या इतना पॉइंट क्लियर है? ठीक है, अब एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, find the zeros of the polynomial. अगर मैं आपसे कहूं कि ये, हाँ वन सेकंड पेन चेंज कर लेता हूं मैं, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, मैं कहूं टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, ये मेरा polynomial है, ठीक है, पी एक्स मेरा polynomial है, तो मैं इसको लिख सकता हूं t plus root fifteen and t minus root fifteen. कैसे लिख सकता हूं मैं? मैं ऐसे कह सकता हूं कि मैं इसको लिख सकता हूं t square minus root fifteen का होल स्क्वायर, और ये a square minus b square है तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कि इसका एक जीरोस क्या आएगा, अल्फा माइनस रूट फिफ्टीन आएगा, और दूसरा जीरोस क्या आएगा, एक बार इसको जीरो से इक्वेट किया, एक बार इसको जीरो से इक्वेट किया, एक अगला नेक्स्ट जीरोस आएगा ये। ठीक है, अब मुझसे कह रहा है कि मेरे पास ये polynomial है, इस polynomial में रिलेशनशिप भी मुझे वो करनी है, मैं रिलेशनशिप को इधर साइड दिखाता हूं, रिलेशनशिप, रिलेशनशिप। अब इधर साइड देखना, रिलेशनशिप को अगर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, यहां पे समझा रहा हूं, तो यहां पे मैं आपसे कहूं कि मेरे पास alpha plus beta is equal to minus b upon a होना चाहिए। यहां पे देखोगे बी वाला तो फैक्टर ही नहीं है, बी वाला तो है ही नहीं, तो मैं कह सकता हूं कि ये तो हो गया जीरो, और अल्फा कितना है रूट पंद्रह, और बीटा कितना है, अल्फा कितना माइनस रूट पंद्रह, बीटा कितना है प्लस रूट पंद्रह, और इधर जीरो है, ये भी कैंसिल हो गया, जीरो बराबर जीरो। पहली रिलेशनशिप वेरीफाई की मैंने, मुझसे कह रहा है alpha into beta that is c upon a, c कितना है आपका यहां पे माइनस फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन अपॉन वन, और यहां पे alpha into beta minus root fifteen into root fifteen, ये कितना हो गया फिफ्टीन, यानी कि माइनस का फिफ्टीन is equal to minus का फिफ्टीन, तो ये भी वेरीफाई हो गई रिलेशनशिप। क्या मुझे बताओ ये इतना पोर्शन, इतना क्वेश्चन आपको समझ में आया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम polynomial के डिस्कशन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, अभी मैंने आपसे स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि polynomial को बनाने का फॉर्मूला क्या है। मुझसे कह रहा है if the zeros of the polynomial, एक दो जीरोस दे रखे हैं, three minus root three upon five and दूसरा जीरो दे रखा है three plus root three upon five. मैं कह सकता हूं कि मेरे पास alpha is equal to three minus root three upon five है और मेरे पास बीटा कितना है three plus root three upon five. मैं आपसे कहूं कि अल्फा प्लस बीटा चाहिए मुझे, क्योंकि मुझे कहां डालना है, एक्स स्क्वायर polynomial बनाएंगे कैसे, x square minus alpha plus beta x and plus alpha into beta. मुझे इस वाली इक्वेशन में अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू चाहिए, मेरा polynomial क्रिएट हो जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया, three minus root three upon five plus three plus root three upon five. इसका एलसीएम लिया मैंने, नीचे फाइव एलसीएम आ गया, ऊपर आया three minus root three plus three plus root three. Three से थ्री कैंसिल, सॉरी थ्री से थ्री नहीं, रूट थ्री से root three cancel, root three से root three cancel, that is six upon five. ठीक है, ये कितना हो गया आपका सिक्स अपॉन फाइव, यानी अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास सिक्स अपॉन फाइव। अब मुझे अल्फा इंटू बीटा चाहिए, तो अल्फा इंटू बीटा कितना, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, three minus root three upon five into three plus root three upon five. अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो a plus a minus b, a plus b बन गया, यानी कि nine minus three upon twenty five, नीचे वाले ऐसे ही मल्टीप्लाई हो गए सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो यहां पे अगर मैं polynomial की मैं बात करता हूं तो polynomial क्या बना, x square minus alpha plus beta की जगह पे मैंने क्या डाला, six upon five x plus alpha into beta की जगह पे क्या डाला, सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव। यही मेरा हो गया polynomial. क्या मुझे बताओ इतनी बात समझ में आई, क्लियर, डन? ठीक है, next point, next question polynomial से रिलेटेड। आप ये वाला क्वेश्चन देखो, जितने भी क्वेश्चन है ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा। मुझसे कह रहा है कि if one of the pass equation दे रखी है reciprocal of the other then value is. अब पता है कंफ्यूजन क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है, k माइनस वन लिखा है मैंने यहां पे, इंटू एक्स स्क्वायर लिखा है, माइनस टेन प्लस थ्री, मेरे ख्याल से ये टेन एक्स होगा। एक बार मैं इसको चेक करता हूं, को थोड़ा सा थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, यहाँ पे ये टेन एक्स होगा, ठीक है, ये टेन एक्स होगा, ओके, ये टेन एक्स होगा। अगर ये टेन एक्स है तो आप मुझे ये बताओ, एक अल्फा है रूट इसका, दूसरा बीटा है, तो क्या बीटा इसका रेसिप्रोकल है, तो बीटा को वन अपॉन अल्फा लिख सकते हैं। यानी कि मैं प्रोडक्ट ऑफ रूट की बात करता हूं, alpha into beta is equal to three upon k minus one. ठीक है, तो मैं यहां पे अल्फा बीटा की जगह पे क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन अल्फा लिख सकता हूं।
तो ये कितना हो गया थ्री अपॉन के माइनस वन। अगर आप अल्फा से अल्फा काट दो और ये के माइनस वन को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो k minus one is equal to क्या आएगा थ्री, तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर। क्या मुझे बताओ समझ में आया? यहाँ पे जो भी मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, जितने भी मैं टॉपिक यहाँ पे जो भी डिस्कशन कर रहा हूँ, ये आपके गॉड्स क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही सबसे समझो ये आपके सबसे ज्यादा most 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 of the most important question है, ठीक है। तो आपसे कहूंगा कि यहाँ पे अगर आप इन क्वेश्चंस को बहुत सीरियसली सीरियस होकर देखो और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के ठीक है। Okay, all the best.